Hi hello, welcome back my YouTube channel Alka special kitchen में आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आई हूँ गाजर के हलवे की रेसिपी जो सबको पसंद है। तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल शादियों वाला gajar ka halwa. तो फ्रेंड्स आइए बना लेते हैं बिना टाइम वेस्टेज किए हुए गाजर के हलवे।
Gajar ka halwa बनाने के लिए मैंने यहाँ 1 किलो लाल वाली gajar ली है। तो चलिए सबसे पहले इनको हम कद्दूकस करेंगे।
तो गाजरों को मैंने कद्दूकस कर लिया है और हमारी gajar 1 किलो है, तो हम 1 किलो के हिसाब से आधा लीटर दूध लेंगे। ये भैंस का दूध है, फुल फैट क्रीम वाला। अगर आप मार्केट से दूध ला के बनाओगे घर पे तो उसके अंदर घर पर बनाई हुई फ्रेश मलाई उसके अंदर ऐड कर देना, जिससे हमारे गाजर का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो चलिए बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ मोटे तलवे वाली कढ़ाई ली है। अब इसके अंदर सबसे पहले हम दूध डालेंगे और इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। तो चलिए इसको गर्म होने का वेट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो हमारा दूध है वो थोड़ा थोड़ा गर्म होने लगा है। तो अब इसके अंदर हम गाजरों को डाल देते हैं। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। गाजर को पकने के लिए कम से कम हमें 20 से 30 मिनट चाहिए। तो इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो चलिए इसको हम पकने देते हैं, लेकिन बीच बीच में चलाते रहना है इसको।
इसको चलाते हुए मुझे 15 मिनट हो चुके हैं। अब इसके अंदर मैं डालूंगी इलायची पाउडर। अब इसको फिर से मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मैं आपको ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, जो मेन मेन चीज़ है वो आपको मैं बताती जाऊँगी। तो आधा पकने के बाद इसके अंदर हम इलायची पाउडर डालेंगे। अब इसको पकने के लिए और 15 मिनट लगेंगे। बस इसको बीच बीच में हम चलाते जाएंगे। इसको पकाते हुए मुझे 20 मिनट हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, कटे हुए बादाम, काजू, किशमिश। अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। और इसको अब तब तक पकाना जब तक ये गाढ़ापन ना आ जाए।
तो हमारे gajar वो अच्छे से पक चुके हैं। अब इसके अंदर हम चीनी डालेंगे। अब इसके अंदर मैं चीनी डाल देती हूँ। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हो। अब इसको हम फिर से मिक्स कर लेंगे। अब इसको पकने के लिए 5 मिनट और चाहिए हमें। तो ये देखिए हमारा gajar का हलवा है वो बनके तैयार है।
गाजर के हलवे में ये देखिए हमारा गाजर का हलवा है वो बनके तैयार है। गाजर का हलवा बनाते समय ये देखिए गाजर के हलवे को पकाते हुए मुझे 30 मिनट हो चुके हैं और हमारा गाजर का हलवा बनके एकदम तैयार है। तो चलिए इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे और गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं। तो ये देखिए मैंने गाजर के हलवे को गर्मा गर्म सर्व कर लिया है और उसके ऊपर से मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे द्वारा बनाए गए गाजर के हलवे की रेसिपी आपको कैसी लगी तो ज़रूर कमेंट करके बताइए और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ मेरे वीडियो को पूरा देखिए। और मिलते हैं न्यू रेसिपियों के साथ। आज के लिए यहीं पे हम Alka Special Kitchen के साथ समाप्त करते हैं।